नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठ Vigyan का जो चैप्टर नंबर पंद्रह है आपके कुछ प्राकृतिक परिघटनाएं, तो इस चैप्टर के जो कंप्लीट नोट्स हैं उनकी मुंह दिखाई इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। और इससे पहले जितने भी चैप्टर हैं आपके, यानी चैप्टर नंबर एक से चैप्टर नंबर चौदह तक ऑल चैप्टर हैं, उनके जो कंप्लीट नोट्स हैं उनकी वीडियो में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। अगर अभी तक आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं, उन वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सभी बच्चों को एक बार कमेंट में जय माता दी जरूर लिखना है और साथ-साथ में आप ये नोट्स लिख सकते हैं अपनी नोटबुक में, या फिर इन नोट्स को आप परचेज भी कर सकते हैं। अब नोट्स आपको कैसे परचेज करना है, तो यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए गए हैं, इन कॉन्टैक्ट नंबर से आप हमें संपर्क करके Notes Purchase कर सकते हैं, या आपको नोट्स कैसे परचेज करना है इसकी जो पूरी प्रोसेस है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहाँ जाकर भी आप नोट्स है वो परचेज कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यानी सबसे बेस्ट नोट्स हैं, इनके अलावा आपको बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है आपकी तड़ित, यानी तड़ित क्या होता है। तड़ित क्या होता है, तो सबसे पहले हम तड़ित के बारे में जानकारी लेंगे कि तड़ित क्या है। तो तड़ित है वो एक विशाल स्तर की विद्युत चिंगारी होती है और यह बादलों में आवेश एकत्रित होने के कारण पैदा होती है। यानी जो तड़ित है वो एक विशाल स्तर की विद्युत चिंगारी होती है और ये चिंगारी बादलों में आवेश होते हैं, उन आवेश को एकत्रित करने यानी उनको इकट्ठा होने के कारण पैदा होती है। और प्राचीन काल में लोग इन चिंगारियों का कारण नहीं समझते थे और उनका भगवान का क्रोध मानकर उनको तड़ित से डरते थे। तो ये तड़ित होता है। और उसके बाद में है चिंगारियां, जिनके विषय में यूनानी जानते थे, यानी जो चिंगारियां थी उनके विषय में यूनानी है वो जानते थे। क्या जानते थे उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है वो है कि छह सौ ईसा पूर्व से भी पहले यूनानी यह जानते थे कि जब एम्बर, एम्बर को फर्श से रगड़ते हैं तो यह हल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। कि छह सौ ईसा पूर्व से भी पहले यूनानी है वो यह जानते थे कि जब एम्बर है उसको फर्श से रगड़ते हैं तो यह हल्की वस्तु है उनको अपनी ओर आकर्षित करता है। और दूसरा पॉइंट है कि सन सत्रह सौ बावन में अमेरिकी वैज्ञानिक बेंजामिन फ्रैंकलिन ने यह बताया कि तड़ित तथा वस्त्रों में उत्पन्न चिंगारी है वो एक ही परिघटना है जो कि आवेश अर्जित करने से होती है। तो दूसरा पॉइंट भी मैंने आपको बता दिया है, अच्छे से आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद में है रगड़ द्वारा आवेशन, यानी रगड़ द्वारा आवेशन वो किस प्रकार से प्राप्त होता है। तो जब प्लास्टिक की रिफिल को, जब प्लास्टिक की रिफिल को पॉलीथीन से या प्लास्टिक की कंघी को सूखे बालों से रगड़ते हैं तो यह विद्युत आवेश अर्जित कर लेते हैं और इन वस्तुओं को क्या कहते हैं, आवेशित वस्तुएं कहते हैं। तो मैंने आवेशित वस्तुओं को हाईलाइट किया है और इसको आप अच्छे से तैयार करें। उसके बाद में है आवेश के प्रकार, यानी आवेश है वो आपके कितने प्रकार के होते हैं और उन आवेशों के मध्य जो अन्योन्य क्रिया है वो किस प्रकार से होती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आवेश है वो आपके कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। इसमें पहला प्रकार है आपके धनावेश और दूसरा है आपके ऋणावेश। तो दोनों आवेश के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आपको जानना है कि जो सजातीय है, सजातीय का मतलब क्या होता है, एक ही प्रकार के। सजातीय का मतलब क्या होता है, एक ही प्रकार के, एक ही प्रकार के आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। और जबकि विजातीय, विजातीय का मतलब क्या है, भिन्न प्रकार के, यानी भिन्न प्रकार के आवेश हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। यानी जो सजातीय आवेश होते हैं वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और जबकि विजातीय आवेश है वो भिन्न भिन्न प्रकार के, यानी विजातीय का अर्थ है भिन्न भिन्न प्रकार के, तो विजातीय आवेश है वो एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद में है धनावेश, यानी धनावेश क्या होता है, मान्यता के अनुसार रेशम से रगड़ने पर कांच की छड़ द्वारा अर्जित जो आवेश है उसको हम क्या कहते हैं, धनावेश कहते हैं। और अन्य प्रकार के जो आवेश है उनको हम क्या कहते हैं, ऋणावेश कहते हैं। तो धनावेश और ऋणावेश है, इनकी परिभाषा आपको अच्छे से याद रखनी है। उसके बाद में है इन आवेशों के मध्य जो अन्योन्य क्रिया है वो किस प्रकार से होती है। तो जब आवेशित कांच की छड़ को, जब आवेशित कांच की छड़ को पॉलीथीन से रगड़े गए आवेशित प्लास्टिक स्ट्रॉ के निकट लाते हैं तो दोनों के बीच आकर्षण होता है और रगड़ने पर उत्पन्न विद्युत आवेश स्थैतिक होते हैं, वे समय गति नहीं करते हैं। जब आवेश गति करते हैं तो विद्युत धारा बनती है। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जब आवेशित कांच की छड़ है उसको पॉलीथीन से रगड़े गए आवेशित प्लास्टिक स्ट्रॉ के निकट लाते हैं तो दोनों के बीच क्या होता है, आकर्षण बल होता है और रगड़ने पर जो विद्युत आवेश है वो स्थैतिक होते हैं और वे समय गति नहीं करते हैं। जब आवेश गति करते हैं तो क्या बनती है, विद्युत धारा बनती है।
उसके बाद में है आवेश का स्थानांतरण, यानी आवेश है उसका स्थानांतरण है वो किस प्रकार से होता है, तो धातुएं हैं वो विद्युत की अच्छी चालक होती हैं। जो धातु होती हैं वो विद्युत की क्या होती हैं, अच्छी चालक होती हैं। और विद्युत आवेश को किसी आवेशित वस्तु से अन्य वस्तु में धात्विक चालक द्वारा भेजा जा सकता है। कि आवेश है उनका स्थानांतरण है वो किस प्रकार से होता है, तो जो धातुएं होती हैं वो विद्युत की क्या होती हैं, अच्छी चालक होती हैं। और विद्युत आवेश है वो विद्युत आवेश है उसको किसी आवेशित वस्तु से अन्य वस्तु में धात्विक चालक है उसके द्वारा भेजा जा सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में है आपके विद्युत दर्शी, यानी विद्युत दर्शी क्या है, काफी बार आपकी बोर्ड एग्जाम में इसकी परिभाषा आ चुकी है कि विद्युत दर्शी से क्या अभिप्राय है, या विद्युत दर्शी है उसे विद्युत दर्शी है उसको परिभाषित करें तो कोई वस्तु आवेशित है या अनावेशित है, यानी उस वस्तु में आवेश है या नहीं है, तो इसका परीक्षण करने के लिए जो युक्ति उपयोग में ली जाती है उसे हम क्या कहते हैं, विद्युत दर्शी कहते हैं। यानी कोई वस्तु आवेशित है या नहीं है तो इसका परीक्षण करने के लिए, इसकी जांच करने के लिए जो युक्ति उपयोग में ली जाती है उस युक्ति को हम क्या कहते हैं, विद्युत दर्शी कहते हैं। उसके बाद में है आपके भूसंपरण। ओके, यानी भूसंपरण क्या होता है, तो किसी आवेशित वस्तु से आवेश को पृथ्वी में भेजने की जो प्रक्रिया है उसको हम क्या कहते हैं, भूसंपरण कहते हैं। ओके, तो इसकी परिभाषा भी आपको अच्छे से याद रखनी है। उसके बाद में है आपके विद्युत विसर्जन, यानी विद्युत जो विसर्जन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके। जब संचित जब संचित आवेशों का परिमाण अत्यधिक हो जाता है तो वायु जो विद्युत की हीन चालक है आवेशों के प्रवाह को नहीं रोक पाती है और ऋणात्मक तथा धनात्मक आवेश हैं वो मिलते हैं और प्रकाश की चमकीली धारियां तथा ध्वनि उत्पन्न होती है। इसे हम तड़ित के रूप में देखते हैं और इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, विद्युत विसर्जन कहते हैं। और विद्युत विसर्जन की जो प्रक्रिया है वो दो अथवा, यहाँ पर आप देख सकते हैं हाईलाइट किया है मैंने, और विद्युत विसर्जन की जो प्रक्रिया है वो दो अथवा अधिक बादलों के बीच अथवा बादलों तथा पृथ्वी के बीच हो सकती है। तो इस हाईलाइट जो लाइन है इसको आपको जरूर तैयार करना है। ओके, ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके। उसके बाद में है तड़ित से सुरक्षा, यानी तड़ित से सुरक्षा, तो तड़ित एवं झंझा जिसको गर्ज वाले तूफान कहते हैं के समय कोई भी स्थान है वो सुरक्षित नहीं होता। इसमें पहला पॉइंट है कि गरज सुनना किसी सुरक्षित स्थान पर तुरंत पहुंचने की चेतावनी है।
यानी गरज सुनना किसी सुरक्षित स्थान पर तुरंत पहुंचने की चेतावनी है। और दूसरा पॉइंट है कि अंतिम गर्जन सुनने के बाद सुरक्षित स्थान से बाहर आने से पहले कुछ देर प्रतीक्षा करें। तो ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से याद करने हैं। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके कि तड़ित झंझा के समय क्या करें, क्या न करें। ये मेन पॉइंट है आपके कि तड़ित झंझा है उसके समय हम क्या करें या क्या न करें। तो बाहर खुले में सबसे पहला पॉइंट है कि बाहर खुले में, अगर आप बाहर खुले में हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। खुले वाहन जैसे मोटरसाइकिल, ट्रैक्टर, निर्माण कार्य हेतु मशीनें, खुली कार सुरक्षित नहीं है। खुले मैदान, ऊंचे वृक्ष, पार्कों में जो शरण स्थल हैं और ऊंचे स्थान तड़ित से हमारी सुरक्षा नहीं करते हैं। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और दूसरा पॉइंट है आपके, यदि आप यदि आप किसी ऐसे खुले क्षेत्र में हैं जहां कोई शरण स्थल नहीं है तो सभी वृक्षों से काफ़ी दूरी पर खड़े रहे। ये आपके दूसरा पॉइंट है, अच्छे से आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक है आपके घर के भीतर। अगर आप घर के अंदर हैं, घर के भीतर हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो इसमें पहला पॉइंट है कि तड़ित झंझा के समय, तड़ित झंझा के समय टेलीफोन के जो तार हैं, विद्युत तार हैं तथा धातु के जो पाइप हैं उनको कभी भी छूना नहीं चाहिए। और दूसरा पॉइंट है कि बहते जल के संपर्क से बचने के लिए तड़ित झंझा के समय स्नान से बचना चाहिए। और तीसरा पॉइंट है कि कंप्यूटर, टीवी आदि जैसे विद्युत उपकरण हैं उनके प्लग को सॉकेट से निकाल देना चाहिए। ये आपके तीसरा पॉइंट है जो आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद में है आपके नेक्स्ट टॉपिक है तड़ित चालक। अब तड़ित चालक क्या होता है? तड़ित चालक है वो एक ऐसी युक्ति है जिसका उपयोग भवनों को तड़ित के प्रभाव से बचाने के लिए किया जाता है। और किसी भवन के निर्माण के समय उसकी दीवारों में उस भवन की ऊंचाई से अधिक लंबाई की धातु की एक छड़ स्थापित कर दी जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? तड़ित चालक कहते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है हमारा भूकंप। अब देखिए भूकंप क्या है, भूकंप किसे कहते हैं? तो भूकंप जो बहुत कम समय तक रहता है, पृथ्वी का कंपन अथवा कोई झटका होता है और यह पृथ्वी की भूपर पट्टी के भीतर गहराई में गड़बड़ के कारण उत्पन्न होता है। और भूकंप है वो हर समय सब जगह आते रहते हैं। ये चार लाइन भूकंप के अंदर आपको लिखनी है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट है, यहाँ पर मैंने नोट डाला है जो सबसे इम्पोर्टेंट है। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है आपके जो अच्छे से आपको माइंड में आपको तैयार करना है। इसमें सबसे पहले है कि आठ अक्टूबर आठ अक्टूबर 2005 को भारत में उत्तरी कश्मीर के उरी तथा तंगधार शहरों में एक बड़ा भूकंप आया था। इससे पहले गुजरात के भुज जिले में जो 26 जनवरी 2001 को बड़ा भूकंप आया था। ये दो लाइन आपको अच्छे से ध्यान रखनी है कि 8 अक्टूबर 2005 को भारत में उत्तरी कश्मीर के उरी तथा तंगधार शहरों में एक बड़ा भूकंप आया था और इससे पहले गुजरात के भुज जिले में आया था। कब आया था? 26 जनवरी 2001 को, और ये एक बड़ा भूकंप था। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके कि भूकंप आने के क्या कारण हैं, क्या रीजन है। तो इसमें पहला रीजन क्या है, पहला कारण क्या है कि अधिकांश भूकंप है वो पृथ्वी की प्लेटों की गतियों के कारण होते हैं। और दूसरा पॉइंट है आपके कि ज्वालामुखी के फटने से भी भूकंप आते हैं। और तीसरा जो कारण है वो है भूमिगत नाभिकीय विस्फोट भी भूकंप को जन्म दे सकता है। और चौथा पॉइंट है कि किसी उल्का पिंड के पृथ्वी से टकराने से भी भूकंप है वो आ सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है वो मैंने इसको हाईलाइट किया है कि किसी भी भूकंप की तीव्रता का जो माप है वो रिक्टर पैमाने पर किया जाता है। कि कोई भी किसी भी भूकंप है अगर उसकी तीव्रता हमें मापनी है तो हम कौन से पैमाने पर माप सकते हैं, रिक्टर पैमाने पर। ओके, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट है कि भूकंप की तीव्रता का मापदंड क्या है। तो इसमें पहला पॉइंट है कि जिन भूकंपों का मान, जिन भूकंपों का मान रिक्टर पैमाने पर तीन तक होता है तो वे बहुत हल्के भूकंप होते हैं तथा कोई हानि नहीं पहुंचाते। ये आपको अच्छे से तैयार करना है कि जिन भूकंपों का मान रिक्टर पैमाने पर तीन तक होता है तो वे बहुत हल्के भूकंप होते हैं और कोई हानि नहीं पहुंचाते। इसमें दूसरा फैक्ट क्या है आपके, परंतु रिक्टर पैमाने पर सात या इससे अधिक मान वाले भूकंप बहुत भीषण होते हैं जो पूरे के पूरे गांवों या नगरों को गिराकर तबाह कर सकते हैं। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद में है भूकंपी क्षेत्र अथवा भ्रंश क्षेत्र। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके, इसकी परिभाषा आपके एग्जाम में आ सकती है कि भूकंप जो भूकंप है वो प्लेटों की गतियों के कारण उत्पन्न होते हैं, जहां प्लेटों की सीमाएं दुर्बल क्षेत्र होती हैं, दुर्बल क्षेत्र होते हैं वहां भूकंप आने की जो संभावना है वो सबसे ज्यादा होती है। इन दुर्बल क्षेत्रों को हम क्या कहते हैं, भूकंपी क्षेत्र या भ्रंश क्षेत्र कहते हैं। और यहाँ पर हाईलाइट है आपके कि भूस्पंद पृथ्वी की सतह पर तरंगे उत्पन्न करते हैं, इन तरंगों को भूकंपी तरंगे कहते हैं और इन तरंगों को भूकंप लेखी नामक उपकरण द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है कि जो भूकंपी जो तरंगे हैं उनको किस उपकरण के द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है? तो उस रिकॉर्ड का नाम आपसे पूछ सकता है भूकंप लेखी नामक उपकरण। ओके, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद में है आपके नेक्स्ट भूकंप से बचाव, यानी भूकंप से हम किस प्रकार से बच सकते हैं, उसके क्या उपाय हैं। तो इसमें पहला है कि भवनों का डिजाइन ऐसा हो कि वे बड़े भूकंपों के झटकों को सह सके। उचित यह है कि भवनों के जो ढांचे हैं वो सरल हो ताकि वे भूकंप निरापद हो। दूसरा है आपके कि अलमारियों आदि को दीवारों के साथ जड़ दे जिससे वे आसानी से नहीं गिरे। और तीसरा है आपके कि किसी योग्य किसी योग्य आर्किटेक्ट तथा संरचना इंजीनियर से सलाह लेनी चाहिए। और चौथा है आपके कि दीवार घड़ी, फोटो फ्रेम और जलतापक, गिज्जर आदि को दीवार में लटकाते समय सावधानी रखें जिसे भूकंप आने के समय ये लोगों के ऊपर ना गिरे। तो ये बचाव के उपाय हैं आपके। उसके बाद में अगर घर के बाहर भूकंप के अगर आप घर से बाहर हैं तो भूकंप के झटकों से बचाव आप किस प्रकार से कर सकते हैं? तो इसमें पहला पॉइंट है कि कार या बस को खुले स्थान की ओर ले जाएं। और दूसरा है कि भू भूस्पंदन के समाप्त होने से पहले बाहर न निकले। और तीसरा है यदि आप किसी कार अथवा बस में हैं तो बाहर नहीं निकले। तो इन तीन पॉइंट को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आप घर के अंदर हैं तो भूकंप के झटकों से बचाव आप किस प्रकार से कर सकते हैं? तो इसमें पहला पॉइंट है कि किसी मेज के नीचे आश्रय ले तथा झटकों के रुकने तक वही रहे। और दूसरा पॉइंट है ऐसी ऊंची तथा भारी वस्तुओं से दूर रहे जो आप पर गिर सकती है। और तीसरा पॉइंट है यदि आप पर यदि आप बिस्तर पर हैं तो उठे नहीं, अपने सिर का तकिए से बचाव करें। तो ये तीन पॉइंट आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। इसी के साथ जो चैप्टर नंबर पंद्रह है आपके, इस चैप्टर को हम कंप्लीट नोट्स के रूप में कर चुके हैं। अगर आपको ये नोट्स अच्छे लगे, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि इस प्रकार की कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो।